तो हेलो भाई, मैं हूं Arjun Suthar. तो स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। तो ये टाइप थोड़ा अलग है और आज कुछ अलग तरीके से शुरुआत कर रहे हैं अपनी वीडियो की। सो बेसिकली आज का जो अपना टॉपिक है भाई, आजकल एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है कि भाई एक बंदे ने लगाए हैं 26 इंच के Alloy Wheels और Scorpio को काफ़ी ज़्यादा फेमस कर रहा है। एंड नो डाउट्स गाड़ी बहुत बढ़िया लग रही है एंड मस्कुलर लग रही है। वो क्लिप आपने पहले जैसे कि देख ली है, ठीक है। सो बेसिकली उसके बारे में बात करने वाले हैं भाई, Alloy Wheels ke fayde, नुकसान और एक्चुअल में किसके लिए बने हैं और किसको लगाने चाहिए और किसको नहीं लगाने चाहिए, ठीक है। तो सारी बातें करेंगे, वीडियो एंड तक देखना बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगी। सो, सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि भाई Alloy Wheels के प्रोज से, ठीक है, कि भाई इसके प्रोज क्या हैं या फिर पॉजिटिव क्या है, कि भाई ऐसा क्या है जो Alloy Wheels लगाने से अच्छा होता है। सो बेसिकली Alloy Wheels एक टाइप का एक मटेरियल है जो नॉर्मली स्टील व्हील्स होते हैं वो थोड़े स्टील से मेड होते हैं और Alloy Wheels थोड़े एल्यूमिनियम मेड होते हैं। उसमें क्या फर्क रहता है मेनली, Alloy Wheels भाई ज़्यादा मतलब ऐसा है ना, जो स्ट्रेंथ होती है वो अच्छी होती है लेकिन उनकी ब्रेकेबल कैपेसिटी कम होती है। So that's why steel wheels bend होते हैं बट उसको रिपेयरेबल होते हैं और Alloy Wheels बैंड होने के बजाय सीधा क्रैक होते हैं। ये सीधा सिंपल अर्थ है कि भाई ये चीज होती है। अब बात है कि भाई प्रोज क्या है इसके। सीधा प्रो एक ही प्रो इसका मिलता है वो भाई लुक्स। लुक्स है इसका मेन पॉजिटिव टॉकिंग पॉइंट अगर आफ्टर मार्केट Alloy Wheels की बात करें तो। उन चीजों के साथ आप ऑफ रोड नहीं कर पाते या फिर आप खराब रस्तों पे नहीं चल पाते। सो, ये थे प्रोज कुछ, ठीक है। अब बढ़ते हैं सीधा जो इसका मेन टॉकिंग पॉइंट है वो भाई कुछ कॉन्स, भाई किसे लगाने चाहिए किसे नहीं लगाने चाहिए उससे रिलेटेड। सो, अब बात आती है भाई इसके कॉन्स क्या क्या हैं। तो सबसे पहला कॉन भाई इसका हाई मेंटेनेंस। भाई सबसे बड़ा नुकसान इसका यही है भाई ये हाई मेंटेनेंस होते हैं। जो बंदे रफ, रफली यूज करते हैं उनके लिए Alloy Wheels नहीं बने। ये भाई बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस मांगते हैं। जस्ट लाइक कि मेंटेनेंस के तौर पे माने ये इनकी क्रैक होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इन पे जो टायर चढ़ता है उनकी साइजेस बड़ी रहती है तो भाई टायर्स के वेयर आउट ज़्यादा रहते हैं। और तो और ये एलॉयज केयरिंग मांगते हैं, जस्ट लाइक इनको क्लीनिंग करने के लिए अलग से लिक्विड वगैरह परचेज करना पड़ता है और इनकी साइन को बरकरार रखने के लिए बहुत सारे इक्विपमेंट्स को यूज करना पड़ता है, ठीक है। तो ये पहला कॉन है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉन की तरफ। तो भाई इसका नेक्स्ट कॉन है वो भाई कॉस्ट, ठीक है। मेंटेनेंस हो गया, अब आती है भाई कॉस्ट। Alloy Wheels की कॉस्ट आफ्टर मार्केट में बहुत ज़्यादा रहती है। एग्जाम्पल के तौर पे एक स्टील व्हील 1000 से 2000 का एक व्हील मिल जाता है बेस्ट इन क्लास कोई भी गाड़ी का, ठीक है। वहीं अगर बात करें आफ्टर मार्केट Alloy Wheels की तो मिनिमम इनकी स्टार्टिंग होती है सब समवेयर अराउंड 3 से 4000 से, जो कि सबसे थर्ड क्लास रहते हैं वो रहता है मटेरियल। अगर बंदा कोई ढंग के Alloy Wheels एक गाड़ी में लगाता है तो उसको एटलीस्ट 5 से 7000 एक एलॉय व्हील के लिए कॉस्ट होता है। थर्ड, टायर कॉस्ट इसमें बहुत ज़्यादा रहता है, ये सबसे बड़ा नुकसान है। जस्ट लाइक एक टायर जो नॉर्मल स्टील व्हील्स के साथ आती है उस गाड़ी में जो चलता है उसकी लाइफ ऑलमोस्ट 50 से 60 हज़ार किलोमीटर रहता ही रहता है कम से कम, ठीक है। बाकी चलाने वाले एक हद से ज़्यादा भी चलाते हैं, बट हाँ मैक्सिमम माना जाता है 50 से 60 हज़ार किलोमीटर आराम से चलते हैं। बट वहीं Alloy Wheels के साथ आने वाले टायर्स उनकी जो साइड वॉल होती है बहुत कम रहती है और उनकी लाइफ भी कम रहती है एज कंपेयर टू जो स्टील व्हील्स में चढ़े होते हैं। बाकी डिफरेंस ज़्यादा नहीं रहता, लेकिन ये चीज़ रहती है। अब ठीक है, एक स्टील व्हील्स में जो टायर चढ़ता है उसकी कॉस्ट भी कम होती है as compare to alloy wheels के ऊपर जो टायर चढ़ता है, क्योंकि भाई Alloy Wheels की मिनिमम डाया या फिर कह लो डायमीटर होता है साढ़े सात से आठ जे की, ठीक है, और यही स्टील व्हील्स छः जे के भी मिलते हैं और नॉर्मल पतली गाड़ियों में तो भाई ये मिल जाते हैं। और इन पे टायर अगर मोटा भी चढ़ता है तो इतना ज़्यादा नुकसान नहीं होता या फिर कॉस्ट नहीं करता, बट इन पे एटलीस्ट आठ जे सात जे वाले टायर चढ़ते ही चढ़ते हैं, तो भाई काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट करते हैं। तो ये पहली, ठीक है, तो ये नुकसान बहुत बड़ा है। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉन की तरफ जो Alloy Wheels में मिलता है अपन को। Alloy Wheels लगाने से या फिर आफ्टर मार्केट Alloy Wheels और बड़े Alloy Wheels upgrade करने से, जैसे लाइक कि आपकी गाड़ी में स्टॉक टायर है पंद्रह इंच का और आप एलॉय व्हील लगाए बैठे हो सत्रह से अठारह इंच का, उस कंडीशन में आपकी बहुत बड़ी दिक्कत होगी। वो होती है भाई आपकी गाड़ी के सस्पेंशन लाइफ को बहुत ज़्यादा इम्फेक्ट होता है। जैसे लाइक आपकी गाड़ी के सस्पेंशन जहां पचास से साठ हज़ार या एक लाख किलोमीटर चलने थे, वो सस्पेंशन तीस से चालीस हज़ार किलोमीटर के अंदर अंदर खत्म हो जाते हैं, क्योंकि भाई जैसे ज़्यादा बड़ा गड्ढा रहता है उसमें जैसे ही पड़ती है गाड़ी, वो गाड़ी के एलॉय तो ऑब्जॉर्व नहीं कर पाते, क्योंकि भाई उनकी साइड वॉल पतली रहती है, ठीक है। और जो कंपनी जो प्रोवाइड करती है उनमें साइड वॉल ज़्यादा रहती है। ये चीज़ आपने मोस्टली नोटिस की होगी, कभी भी एक ट्रक में या फिर एक कॉमर्शियल व्हीकल में साइड वॉल बड़ी मिलती है। साइड वॉल से मेरा मतलब कुछ इस टाइप के फोटोज में है, ठीक है, इससे बोला जाता है साइड वॉल। सो कुछ इस टाइप की होती है साइड वॉल। तो साइड वॉल काफी ज्यादा इफेक्ट करती है। अगर खराब रास्तों पे चलते हो, अगर गड्ढा बड़ा आ गया, उस कंडीशन में Alloy Wheels में साइड वॉल का कटना बहुत ज्यादा रहता है। वहीं भाई स्टील रिम्स में बहुत कम चांसेस रहता है भाई वो कट जाए, क्योंकि भाई साइड वॉल बहुत ही बड़ी होती है और चौड़ी होती है। तो ये रही, ठीक है। और सस्पेंशन की लाइफ बहुत ज्यादा इफेक्ट करती है। नेक्स्ट कौन है भाई, माइलेज। भाई माइलेज आपकी गाड़ी का बहुत ज्यादा ड्रॉप होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी गाड़ी का स्टॉक टायर है पंद्रह इंच का और आपने लगाया सत्रह से अठारह इंच का, तो सीधा से सीधा आप मान के चलो एक इंच पे एटलीस्ट डेढ़ डेढ़ किलोमीटर का फर्क मान के चलो, चाहे टॉप मॉडल में प्रोवाइड होता है चाहे बेस मॉडल में, ठीक है, ये फर्क आता है। बेसिकली कंपनीज जो प्रोवाइड करती हैं वो एलॉय हाई एंड स्ट्रेंथ वाला होता है और वो एज ए डाया के अकॉर्डिंग बनाया जाता है। बट हाँ, आफ्टर मार्केट में वो चीज़ नहीं होती, उनका वेट भी ज़्यादा होता है और तो और वो इतना एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी नहीं होती। जहां आपकी गाड़ी बीस का दे रही थी, वहीं अगर आपने दो साइज अपग्रेड किया, तीन किलोमीटर आपका गिर गया और सत्रह सोलह सत्रह का एवरेज आ गया, तो आप मान के चलो जहां यहाँ Scorpio में एक वीडियो में देखा जा रहा है छब्बीस इंच के बंदे ने लगाए हैं, तो आप सोचो जहां Scorpio में अठारह इंच के मिल रहे थे, वहीं उस बंदे ने छब्बीस इंच के एलॉय लगाए, तो भाई माइलेज की कितनी खराब हो गई होगी, ऑलमोस्ट दस की एवरेज मुश्किल से दे रही होगी वो गाड़ी, ठीक है। तो ये सिंपल सा शब्द है। अब बढ़ते हैं भाई कंक्लूजन में कि भाई ये किसके लिए बने हैं। तो भाई Alloy Wheels उन बंदों के लिए बने हैं बेसिकली जिनको शौक के तौर पे लेनी है, जिनकी रनिंग बहुत कम है। आपकी महीने में रनिंग मुश्किल से 500 किलोमीटर की है या 700 किलोमीटर की है, बस आप अपना घर में खड़ी एकदम अच्छी लगनी चाहिए गाड़ी, उसके अकॉर्डिंग लगाते हो तब तो ठीक है, आपका काम चल जाएगा। लेकिन आप हो एक नॉर्मल यूजर, अगर आप डेली गाड़ी चलाते हो या फिर नॉर्मली अगर दिन में 10 से 15 किलोमीटर भी चलाते हो, उस कंडीशन में ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है।
कि भाई आपके लिए बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालता है। एक तो फ्यूल कॉस्ट आपका डबल के आसपास हो जाएगा और इससे एक और नुकसान होता है वो भाई इसकी स्टेबिलिटी को इफेक्ट डालता है। अगर ज़्यादा बड़ा और चौड़ा टायर लगा है वो भी हानिकारक होता है या फिर कह लो बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी के लिए खराब रहता है, ठीक है। सस्पेंशन, इंजन लाइफ, माइलेज और तो और भाई मेंटेनेंस कॉस्ट, ये चीज़ें मेनली कौन रहता है। और रिकमेंडेड भाई उनके लिए जो शौकिया तौर पे लगा रहे हैं, जिनकी पॉकेट में पैसा है भाई वही लगा सकते हैं। और अगर आम आदमी अगर सोच रहा है ये चीज़ लगाने की, भाई कंपनी में ले लो या फिर ब्रांडेड जो कंपनी में टॉप मॉडल ले लो या फिर कंपनी से इंस्टॉल करवा लो, बट ये आफ्टर मार्केट वाले मत लगाना, बहुत ज़्यादा नुकसान देते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना हमारे यूट्यूब चैनल को। हमने वीडियो शॉर्ट एंड स्वीट बनाने की कोशिश की है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then keep watching.